दोस्तों ये एक स्लेंडर आपको दिलाएगा 9000 रुपे एक दिन के और मैं आपको बताना चाहूंगा ये एक चलता फिरता बिजनस है जिसके लिए हमें हर्याना से भावनगर आना पड़ा बेहत लाजवा भी बिजनस आईडिया होने वाला है पहले आपको पूरी प्रोसेसि दिखाई जाएगी कि किस तरीके से प्रोडेक्ट बनता है और फिर किस तरीके से आप चलते फिरते इस प्रोडेक्ट को बेच कर 9000 रुपे कमा पाएंगे या फिर एक शोब डालकर 9000 रुपे अप्रति दिन कमा सकते हैं एक 2 रुपे की चीज आप 5 या 10 रुपे के अंदर पड़े अराम से बेच पाएंगे और प्रोडेक्ट की डिमान आपको बताना चाहूंगा कि दो रुपे का इतना ज्यादा बिकता है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कंपनी का स्टोक है यहाँ पर पूरा पूरा गोडाउन देख पाएंगे और जो कंपनी है हर एक यह कंपरी की सारी प्रोसेसिंग यूनिट है मैनिफेक्ट्री यूनिट है तो वीडियो बेहद लाजवाब होने वाले कि एक छोटा सा प्रोडेक्ट किस तरीके से आपको लाखो या हजार और रुपे कमा के देगा तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं अभी हम बनाने जा रहे हैं जीरू यानि की मसाला फ्लेवर जीरा मसाला फ्लेवर जिसको बोलते हैं साथ लिटर पानी है और उसके अंदर हमने साड़े चार केजी सुगर एड़ करना है अभी हम इसके अंदर दाल रहे हैं चीरा मसाला यह पाउडर फॉर्म में है और यह लिक्विड फॉर्म में दोनों एड़ करना है अभी मिक्स कर देना है दोनों को अभी यह ग्यारा लिटर का बेज तैयार हो गया है जीरा मसाला का और इसको किस तरह से मसीन में सेट करना है वहम आपको दिखाते हैं आगे यह चन्नी से चांडना है कि अभी यह फ्लेवर लगा दिया है दो फ्लेवर बन चुके ओरेंज और यगे जीरा मसाला पीछे से यह बाइब दिया है मसीन के अंदर हमने दो फ्लेवर दाल दिये हैं मसाला और ओर ओरंज कि किस तरह से निकल दे वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी ये मसाला फ्लेवर यानि की जीरा मसाला आप देख सकते हो उसके अंदर कितना स्ट्रॉंग ने से सोडा के अंदर अभी हम दूसरा फ्लेवर निकालेंगे इसके अंदर से और एक फ्लेवर औरेंज इसी तरह मसीन के अंदर आप एक साथ आठ फ्लेवर निकाल सकते हो एक प्लेइन सोडा निकलती है और छे जो फ्लेवर है अलग अलग फ्लेवर निकलती है इस वीडियो के अंदर हमने इसको बनाने का पूरा प्रोसेस जाना अब हमारी ओडियोंस को यह बताइए कि इसकी कोश्ट क्या पड़ेगी अगर वो इसे बनाते हैं तो मनोजी यह मशीन के अंदर जो फ्लेवर की कोश्ट आएगी एक रुपिया पतिस पैसा और आप इसका जो प्लास्टिक का ग्लास डिस्पोजेबल है वो आएगा साट से सतर पैसा टोटल लगा लो दो रुपिया का आपको यह ड्रिंक पड़ेगा जैसे आप मार्किट में पांच रुपिया है दस रुपिया है जैसी आपकी लोकिशन है उस तरह से वहाँ पर आप सैल कर सकते हो ठीक है और बात करें तो सर यह इस मशीन की कपैसिटिक है प्रोडेक्शन के कहीं पर कैसे गाड़ी के अंदर भी लगाए जा सकते है सर चलती फिरता अगर इसका कोई बिजनस करना चाहिए यह मसीन को आप कोई भी गाड़ी के अंदर इंस्टोलेशन कर सकते हो और कहीं पर भी जाके अपना बिजनस कर सकते हो गाड़ी लेके अच्छा इसका प्लस देते हैं वरना वो अपनी गाड़ी जहां पर है वहां पर मसिन हम उसको ट्रांस्पोरटर सरे बेद देते हैं और वो भी इंस्टोल कर सकता है ठीक है और बात करने सार इस मशिन की कीमत की तो सर क्या प्राइज होगा सरी इनका मशिन का जो प्राइज रहता है हमारा बेजिक जो मोडल है 6 प्लेस हो वो 90,000 से चालू होता है और अलग-अलग फ्लेवर और अलग-अलग मोडल के अंदर अलग-अलग प्राइज रेता है ठीक है और बात कने सार अगर कोई इसका बिजनस करता है तो कितने रुपे तक income कर सकता है और इस तरीके से उसको बेज सकता है सरी से देखो मनोज जी इसके अंदर जो ये glass पढ़ रहा है वो 2 रुपे में पढ़ रहा है अगर वो 5 रुपे में भी sell करता है तो minimum उसको 3 रुपे मार्जीन मिलता है डेली का वो दो अजर तीन अजर ग्लास बेचता है तो आराम कर लो दो रूपया इंटू तीन अजर यानि कि छे अजर रूपया डेली वो कमा सकता है बहुत बढ़िया और देखिए इस काम का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि रिटेल के अंदर होता है आप अपनी गाड़ी के अंदर इसको इंस्टोल करवाके उस गाड़ी को कहीं पर भी ले जा सकते है आपके आसपास कोई स्कूल है या कहीं मेला लगा हुआ है तो वहाँ पर जाके सिरफ इस चीज को खड़ा कर दीजे और अच्छे अच्छे फिलेवर इसमें जैसे बताया है सर ने इस तरह की फिलेवर आप अड़े करके आपने कस्टमर को देते हैं तो आपको अच्छा प्रोफिट होता है तो सर कोई आपकी कंपनी के साथ जुड़ना चाहे अपना काम स्टार्ट करना चाहे अच्छा आपने पलस पॉइंट ये भी बताया है कि कस्टमर को घबराने की जुरुत नहीं है एक टोकन मनी देके अपनी मशीन को बुक कर सकता है उसके बाद जब उसकी ट्रांस्पोर्ट में मशीन पहुचेगी बाद की पेमेंट तब लेगी कंपनी हाँ हमारी कंपनी फैसलीटी देती है आपको खाली टोकन मनी दालना है आपके डेस्टिनेशं पे मशीन आ जाए बाद में जो बाक़्ी के माउंट आपको करना है तो सर आपकी कंपनी जो क्या है ये सभी प्रोड़ेक्ट खुद मैनिफेक्ट्र करती है हमारी कमपनी सभी रेफ्रिजरेशन प्रोड़क्ट, सोडा सॉप्ट मोडल, मारुती वान मोडल, बॉटलिंग प्लांट, सॉफ्टी मशीन, वीजी कुलर, सुगर केन मशीन और पानी पूरी मशीन, सभी मशीनरी के अंदर डिल करती है तो सर, अगर कोई इस मशीन को लगाता है, तो बिजले की कंजप्शन क्या रहेगी, और जब इसको कार में वो लगाएगा, तो बिजले की ववस्ता किस तरीके से होगी? ये मशीन का जो पावर कंजप्शन है, वो डेली चार यूनिट लेती है, अगर आप ये मशीन को कोई गाड़ी में या कोई टेंपो में लगा सकते हो, तो ये बैटरी इन्वेटर पर मशीन चल सकती है तो सर कोई आप से ही मशीन खरीदता है, तो इस मशीन के साथ और क्या क्या चीज आएंगी सर? मशीन के साथ हम सियो टू सिलिंडर, फ्लेवर और मिक्स्चर, सभी ये आइटम उसके साथ फ्री देते हैं तो सर जो इस वीडियो को देख रहा है, कोई बड़े लेल पर भी इस काम को स्टार्ट करना चाहता हुगा तो इस मशीन के अंदर क्या कोई अलग-अलग मोडल भी आते हैं सर? हमारी कम्पनी अलग-अलग मोडल भनाती है, जैसे ये हो गया 6-2, ये है 6-1, ये भी 6-1, ये हमारा मोडल है 8-2, ये मोडल है 10-2, उसी तरह ये मोडल है 4-2 और मशीन के अंदर हमारे अलग-अलग मोडल है एक मोडल ऐसा है कि जिसके अंदर अगर आपके पास पानी नहीं हो तो पीछे पानी का स्टोरे जाता है तो आप वो मिंडल ओडर के पानी से आप सोडा बना कर बेच सकते हो तो देखिए वैसे तो हमने इस वीडियो के अंदर सभी चीज़े कवर करने की कोशिस की है फिर भी आपके कोई डाउट है तो स्क्रीन के ओपर आपको कंपनी का नाम, फोर नमबर, एडरस सारी जानकर ही दी जारी है आप इनसे कोंटेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर विजिट कर स सीखते रहें क्योंकि सीखना बन तो जीतना बन जै हिन जै भारत